नमस्कार दोस्टों स्वागता आप से काला ने डवस्टी चल्पेक उफिस से दोस्वाइब से बीछाज लेटिस अब लेट के साथ विडियों में बात करेंगे टीजीडी पीजडी सिच्छक भरती के वाई में साथ ही उच्च प्यात्मिक के अंदर 45,625 इच्छों के वाई में बात करेंवाले हैं 79,000 बेसिक चाप मंतिसर की तरफ से कुछ कभी मिली और उसके वाई में बात करेंगे साथ ही 79,000 की थर्ड चैन सूची के वाई में 36,590 साथ है 79,000 के अंदर 22,000 बातों को लेकर आंगरमाणी विवस्ता के लिए 3500 बाती के विग्यापन के वाई में बरवाई में अपडेट हम कभर करने वाले चरीदोसों वीडियो शुरू करते हैं इस लर्निंग प्लेटफॉर्म अनकेडमी लेकर आया है बेस्ट आप सेडीपी फॉर सीटी नौ जनवरी से लेकर 11 जनवरी फिर और अनकेडमी मतलब की विल्कुल फिरी किलासे जो की नौ तारिक से लेकर 11 तारिक के बीच में आपको मिलेंगी अगर आप टैट चिट की प् और प्लेटफॉर्म प्लेटती लेकर आपको मिलेंगे बहुत सारी फीचर से लाइप और सकते हैं अल्लिमटेट एकसस कर सकते हैं सभी कोर्से पर practice test attempt करने का मौका मिलेगा सभी batch को access कर सकते हैं mentorship and guidance भी मिलेगी exhaustive covers होगी सभी slivers पर regular doubt killing session भी होगा साथ ही live test attempt करने का मौका मिलेगा live test series भी होगी study material भी मिलेगा PDF format में जागा जानकाई के link वीडियो की description में है unacademy पर TET plus subscription अगर आप लेना चाहते हैं month 3 month 6 month 12 month के लिए सभी प्राइज आपके सामने लिखे हुए है सभी batch को access करने के लिए एक ही subscription काफी है use कर ये आदाजी टीटी कोड इससे आपको मिलेगा 10% discount तो सबसे पहले बात करते हैं सिच्छक भरती को लेका जैसा कि आप सभी को पताती है कि प्रदेश के अंदर प्राथमिक की बात हो मतलब की जैसा कि आप सभी को बताए six to eight की हम बात कर रहें या फिर इसके अलावा टी जपी कोई भी सिच्छ двух की ृड़ी की घाना तो ऐसे में सिच्छों ओं कम्ही हमारी प्रदियस के अंदर हर एक विबाग के अंदर है परात्मिक तीज़ीटी पीज़ीटी या फिर ऐल्टीगेट में लेकिन जैसा कि आप सभी को पताएं कि जब तक यहां पे सिच्छक की कम्ही रहती है तो चाथों की संखिया और कम हो जाती है और जब यहां पर अनुपात होगा वो चात्तों के अधार पर ही लिया जाता है जैसे जैसे यहां पर चात्त कम होते जाएंगे उतनी डिमांड सिच्छों की कम हो जाती है लेकिन सच यह है कि सिच्छों की कमी होने की विएसे चात्तों की संख्या और जाला कम हो जाती है नहीं समझे मैं समझाना जाओंगो आप सुभी को यहाँ पर उच्छ प्यात्मिक के वाई लेकिन उसे पहले मैं आप सुभी को बता दू जिसा कि आप सुभी को बता है कि टेज़िटी पीज़िटी की बरती काफी लंबे समय से लंबित है जिसा कि आप सुभी को मैंने बताया कि सिच्छकों की कमी है ये बरती दोजा सोले में निकाली गई थी, उसी के में 735 पतों का परड़ाम गोशित हो गया है, बड़ी अच्छी खुशकभी देखने के लिए मिल दी कि चैन बोड के माध्यम से, पहले 2020 के अंतिम दिन पर आप सभी के सामने यहां पर परड़ाम गोशित हुआ, अंगेजी निकली है, वो यहां पर कहिने की इस पर शब्दों में जानका यह नहीं दी गई है कि कब तक बिग्यापन जारी किया जाएगा, और कब तक आने की संबाबना उनका कहना है कि 30 हफते के अंदर TGT PGT 2020 का बिग्यापन आ सकता है, लेकिन ऐसे में पुराने परड़ाम गोशित किये जा रहे हैं, तो उम्बीत की जा सकती कि आगामी समय के अंदर चैनबूर्स हो देगा, लेकिन यह 4 साल बाज भरती पूरी हो रही है, तो ऐसे में हम नहीं चाहते कि TGT PGT 2020 का जो बिग्यापन जारी हो या फे 21 का हो, वो 21 के अंदर ही पूरा होना चाहिए, जिससे कि अ समय पर यहां पर जो नौकरी हो मिल पाए, तो इसी को लेकर अभ्यतियों के माध्याप से बायाताई को धैना प्रदेशन होने वाला है, वहां पर तमाम मांगे रखी जाएंगी, साथ में 40,000 प्रदोकी मांग रखी जाने वाली है, और भी काफी चीज़े आपको देखने के मिलेगी, लेकिन ऐसे में चैन बोड़ की तरफ से पुराने परड़ाम जारी किया जारे हैं, तो उसका ही ने कहीं इन से अंदाज है लगाया जा सकता है, कि चैन बोड़ पर जो काम में वो शुरू हो गया है, तो उम्भीर करते हैं कि जल्दी नई विग्यापन पर भी काम क कि आजाएगा, तो यह तो दोस्तों बात हो जादी TGD के बारे में, तो जैसा कि मैंने आप सभी को स्टार्टिंग में समझा है कि सिच्खों की जब कमी होती है, तो उसे नुकसान कहिने की चात्यों का होता है, और जितने चात्यों होते हैं, उससे भी कम होते जाते हैं, जै इनी तमाम चीज़ों को ध्यान में रखा जाता है, TGD की चार साल से भरती लटकी हुई है, तो ऐसे में यहाँ पर भी आप सभी के सामनी आएगा, बेसिक चीज़ा परिसत की अगर बात कहें, पैंतालीस या छेसो पचीस स्कूलों में हजारों विसेरों के अंदर सिच्खो की कमी है, उसी करम में अगर बात कहें, सूबे के 80% उच्छ प्रात्मी विद्यालव में सिच्खों की कमी है, नीचे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा, 29 या 334 सिच्खों के बाद भी नई हुई सीधी भरती जैसा कि आप सभी को पताए, कि 29 या भरती दोजा 13 में शुर नहीं बच्चे हैं, RDI मानक की अनुसार पढ़ाई नहीं हो पा दी है, ऐसा यहाँ पर दीबग मिश्या का भी कहना है, एक जुलाई 29 को निक्त परमोशन से 32 सिच्खों की जानकाई दी गई थी, तो उसी करम में यहाँ पर भी आप सभी के सामने आ जाता कि 10 साल बाद भी प असी फीजदी ऐसे बिसे हैं, जैसा की नीचे देखने के लिए मिले हैं, गड़ित बिग्यान साथ में सामज बिग्यान के सिच्खक ही नहीं है, जबकि यूपी में जुलाई 2011 को लागू किया गया आर्टी एक्ट कानुसार, प्रते एक उच्च प्रात्मी विद्याले में अनिवार रूप से इन तीन विसे हों की सिच्खक होने चाहिए, लेकिन यहाँ पर तो तीनों विसे हों की सिच्खक ही नहीं है, असी फीजदी आप अंदाज लगा सकते हैं, कितनी बड़ी संख्या के अंदर यहाँ पर सिच्खकों की जो परद हैं, वो खाली हैं, लेकिन क कहीं ने कहीं ना तो भर्तियां देखने के लिए मिलती ना प्रमोशन की माध्यम से पदभाई जाते हैं उसी कितम में अगर बात कहां 29,000 भर्ति को लेकर बोई काफी लंबे समय से लटकी हुई है पूरी होती हुई दिखाई नहीं दे रही है एक भर्तिय बार चार सो साथ उस के बारे में जिसके अंदर हजारों सच्चकों की जो परदें वो खाली पड़े हुए ऐसे में उम्भीत करते हैं कि प्राथमिक की बात करें उच्छ प्राथमिक की बात करें या फिर टीजीटी की हो आगामी समय के अंदर सरकार को सही तरीके से अधियाचन लेकर बिल्कुल सदीक जानकाई निकालते हुए अव्यरतियों की यहां पर जो भरती निकाली जाए जिससे की कहीने की अव्यरतियों को मौका मिले प्राथमिक के अंदर भी 51,000 परदखाली है जो कि बहुत बड़ी संख्या होती है तो उसी कर्म में यहां पर जानकाई आप सभी के सामने है वहीं दूसरी तब बात करें 79,000 सिच्छक बरती को लेकर जिन्हों ने अभी तक वीडियो को लाइक निकाए वीडियो को लाइक अबर्शे करते हैं साथ में शेयर भी कर दिया करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें तो सबसे पहले बात करेंगे 79,000 के बारे में दो धाने प्रदर्शनों के बारे में क्योंकि अब्यर्थी बात में कमेंट करें करते हैं सर आपने हमारी बात नहीं बताई तो जैसा कि आप सभी को देखने के लिए मिलेगा सचर बरती अब्यर्थी उन्हें बीग मांग कर जताया विरोद मामला क्या है आप सभी जानते हैं शंशोधन को लेकर तुटियों को लेकर प्रापतां कुडां को लेकर मेल फीमेल के मामले को लेकर उसी करम में लगाता यहाँ पर जो आपको सुनबाई हैं देखने के लिए मिल दा है लेकि सरकार की तरब से अभी कोई सुनबाई नहीं हुई है दूसी तब अगर हम बात कें दिब्यांग अभ्यतियों को लेकर वो भी यहाँ पर लगाता अपना धना प्रदेशन दे रहे हैं अपनी मांगों को लेकर डटे हुए हैं जिनका कहना है कि 4% आच्छन नहीं मिला है पुरानी भरती की सीटों को जोड़ दिया जाए और भी व किया जाएगा मुझे अभी अभ्यरती पूस्ते हैं लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि यहां पर सरकार की तरफ से केस टू केस रीडिंग की जा रही है इसी वैसे अभी तक कुछ नहीं कहा जा सकता है इंतजाही करना एक उप्शन है तो उसी कर्में जानका ही आप सभी के सामने है तो यह तो दोस्तों बात रहती है आप सभी के धना प्यदशन को लेकर जो कि शंशोदन वाले अभ्यरती हैं साथ में दिप्रांगें उम्मीत गहते हैं जल्द इस पर फैसला लिया जाएगा लेकिन वही दूसी तब बात के 99,000 के वारे में बहुत सारे अभ्यरती के मन में स कुछ नहीं होगा बहुत सारे अभ्यरती बार बार पूछे थे कि 22,000 की क्या अबडेट है जिसा कि मैंने कई बार आप सुभी को जानकाई दी है कि 22,000 को लेकर अगर बात करे मंती जी के सामने और विवाग की अधिकाईयों के सामने कई बार तथ रखे गया उनके सामने कहा जोड़ दी जाएं लेकिन भिवाग हो या फिर मंती जी हो इस पश्च सब्दों में जानकाई नहीं देते हैं तो ऐसे में बाइस या सीटों को लेकर जो सुनवाई के लिए लगा हुआ सुप्रिम कोट के अंदर अभी उसकी कोई भी तिथी निदायत नहीं हुई है या फि दूसी तब बात कर अभ्यातियों के लिए खुशकभी के बारे में वह सारे अभ्याति कल थर्ड काउंसलिंग को लेकर पूर से कोई दिखाई दे रहे थे सर कोई मीटिंग चल रही या फिर कोई यहां पर लिस्ट बनके त्यार हो गई है तो अभी तक इस प्रकार की कोई भ बिवाग की अधिकाईयों के साथ में कल भी मुलाकात हुई थी जहां पर जानकाई लेने का प्यास किया गया उनका कहना था कि सभी जिलों की जो लिस्ट है जैसे ही आती है खाली पदों को लेकर उसके बाद में यहां से आप सुभी को चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी जो कि आप सुभी को यहां इमेज के माध्यम से देखने के लिए मिल जाएगा बेशिक्स इचा मंती सर के साथ में आप सुभी को देखने के लिए मिल रहें उसी करमें यहां पर भी आप सुभी के सामने आते हैं ग्यापन आप सुभी देख सकते हैं और ग्यापन के अंदर क अच्छक बरती में दिखते रहे गई समस्त पदों को जोड़कर अगली काउंसलिंग के लिए सूची जारी कराई जाने के संब्द में यहां पर जो दिया गया है उसी क्रम में 31 जा साथी भी देखने के लिए मिल जायगा मन्ती जी के पास में इस प्रकार के पत्र आप सभी को देखने के लिए मिल रहे है जिनके मा लिए मन्ती जी कीnost आपसे इस पर शब्दों में जानका ही दी गई है कि आगामी समय के अंदर बच्चे हुए पदों पर थर्ड काउंचलिंग अवश्य होगी ऐसे वह मंती जी की तरफ से भी बताया गया है कि जल्दी विद्याले आवंटन की प्रकिया शुरू होने वाली है हाली में जो मीटिंग हुई है उसके माद्यम से जानकाई निकली है कि 36-590 सिचकों को जल्दी विद्याले आवंटन होंगे लेकिन उससे पहले शंशोधन का फैसला होने के साथ ही विद्याले आवंटन प्रकिया यहां से शुरू कर दी जाएगी और जैसी विद्याले समय के अंदर जल्दी आप लोगों को यहां से खुशका भी मिने वाली है जो कि थर्ड काउंसलिंग से संबन देते हैं साथ में जानकाई यहां पर यह भी दी गई कि जल्दी विद्याले आवंटन की प्रकिया भी शुरू करबादी जाएगी बहुत साए अभ्यति कहते हैं उसके बताना चाहूं हाली में जो मीटिंग होई है मीटिंग के बार से कल मंती जी की तरफ से यहां पर जानकाई दी गई कि विद्याले आवंटन प्रकिया को लेकर विबाग को दिशार निदेश दिये गए है जल्दी आगे की जो प्रकिया वो शुरू होने वाली है तो ऐ ऐसे में दोनों अभ्यत्यों के लिए बड़ी खुशकब्री है थोड़ा सा और पेशन्स रकिए जो कि 36-590 वाले हैं जैसा कि आप लोग देख पाएं कि वेतन भी जारी होने शुरू हो गए तो उम्भीद है कि जल्दी आप सुभी का यहां से बिद्याले आवंटन होगा और उसके बाद में थर्ड कांस्लिंग भी शुरू करबादी जाएगी वहीं दूसी तब बात करें प्रदेश के अंदर साड़े तीन अजार किलक साथ में सुपरवाइजर की भरती के वाये में आंगण मारी की विवस्ता सुनेशित करने के लिए जल्दी तीन अजार से अधिक पंदेर साल पुरानी भरतियों को रास्ता साफ हो गया है अगर बात करें 2422 सुपरवाइजर साथ में किलक के लगबख 1000 पर इनके लिए जो आविदन 266 में लिए गए थे 2007 सरकार बदलने की बिरिया से अधीन सेवा चैन आयोग भंग होने के कारण भरतिया नहीं नहीं बदलने पर भी बरती आगे नहीं बड़ी तो ऐसे मैं आगामी समय के अंदर जानका दी है कि जल्दी यहां पर 3500 पर जो बरती है वो देखने के लिए मिलेगी यूपी टेपल सी से अधियाचन यहां पर बेजे जाएंगे उसके बाद में परती का विग्यापन भी जादी ह होगा फिलाल यहां से जो मंजू ही है मिल चुकी है जो भी जैसे भी अप्डेटों की लगाता आप सब्सक्राइब के माध्यम से मिलती हैगी फिलाइच वीडियो के माध्यम से इतना ही थैंक यू थैंक यू फो बोचिंग इस वीडियो